तो आपके घर में सवचले हैं? नहीं है मेरा घर में तो गरीब है तो कहां से हम लोग बनावाएंगे? इस गाउं में कितना परिवार है? बारा सुचेतर टेकले बारा सुचेतर में से मतर 21 सवचले है जारकन के पस्टिम सिंभुम जीला को जारकन के सरकार ने सौच मुक्त गोसित क्या हुआ है? सौच मुक्त ओडियफ गोसित तब होता है जब उस जीले के हर गाउं में हर घर में सवचावलाय हो इस योजना के ताहट कापी सवचालाय का निर्मान भी हुआ है पर ब्यापाक रूप से चलाए जाने होले इस योजना को जाल्दबाजी में पूरा करने के कारण कापी डिला डिला काम हो रहा है जाल्दबाजी में गाउं को ओडियफ गोसित क्या जा रहा है जबकि गाउं में कापी घरों को सवचालाय निर्मान हुआ ही नहीं है या बना भी है तो उसका परयोग करना मुस्कील मुख्या दोरा बोला गया था कि बनवाएगा बोल करके तो फिर उधर से आया भी नहीं है और वार्ड नमबर को भी बोल ले थे और बार बार मीटिन में भी बोला गया था तो अभी तक वो सब आया भी नहीं है और बार बार बोलते कि सिलेक्शन होके आएगा बार बार बोल क कि अपना एकाउंट से खर्चा करने के लिए उसके बाद एकाउंट में भेजा जाएगा पैसा बारा हजर बाद में तो करीबी है सर आदमी लुकुन गाउंट में तुक्सर कहां से इतना पैसा लाए आप नुगु को इस समस्या से आउगत कराने के बाद आप समुसे मेरा बिनमर अपील है कि संबंदित पदादिकारी को स्क्रीन पर दिखाएगा है संपर्क सुत्र पर संपर्क करके आउगत कराएं कि ये समस्या है आपका उस समस्या के बारे में अपील दार्ज करें दाबाव ताकि मेरा गाउं में भी सवचाला बने और सवक्ष मुक्त हो और मेरा गाउं किसी ऐसे बीमारियों से गरस्त ना हो मैं कमल पूर्ती पस्चिम सिंपुम जारकंड से इंडिया अनहड के लिए